पाकिस्तान को भारत तक करारा जवाब, पाकिस्तान के धियने में हैं आतंत वाद माराज कोने परकार बनाने की कवायद से बेना एंस्टीपी और कॉंग्रेस का होगा गडबन कॉंग्रेस लिधायक के भिग्रे बोल, वहाँ पुर्शों को बताया श्चरावी पमलनाज नेताओं का बुराहाल जेजिक उन्पुर्शक में गड़ा रहे से बाद और क्या स्पिरिटों के नेता अप्तुल जबबार का निधन जबबार के लाज से बढ़ती गई लापपाद भारत ने कहा कि नगदी की कमी से जूज रहे राश्र के विशिप्त व्यवार का परिणाम है कि ये देश लगभग विफल देश बनने के लिए गिरता चला जा रहा है भारत ने पैरिस में युनेस्को के महा सम्मेलन में कहा पाकिस्तान में सभी प्रकार का अंधेरा है युनेस्को की बैठक में भारती प्रतिनेदी मंडल का नितरत्व करने वाली अननिया अगरिवाल ने कहा कि कम्योर अर्थविवस्था, कट्टरपंती समाज और आतंकवाद की गहरी जड़ों के साथ ही पाकिस्तान के विक्षिप्त विवार के करन वा गिरते हुए एक विफल राष्ट की और गिरता चला जा रहा है उन्होंने कहा कि पाकिस्तान में चरमपंती विचारदाराओं और कट्टरपंती शक्तियों की आतंकवाद की सबसे गहरी अभिविक्तियों सहित हर तरह का अंधेरा वहां मौझूद है उन्होंने कहा कि यनुसकों के मंच का दुर्प्योग भारत के खिलाफ जहर अगलने और उसका राजनीति करन करने के लिए हम पाकिस्तान की निंदा खरते हैं The gender-based crimes against women including honor killings, acid attacks, forced conversions, forced marriages and child marriages remain a severe problem in Pakistan today. Mr. President, it is a country whose leadership uses a UN platform to openly preach nuclear war and issue call to arms against other nations. Would this gathering believe if I told them that one of Pakistan's former presidents, General Musharraf, recently called terrorists such as Osama bin Laden and the Haqqani Network as Pakistan's heroes? महराष्ट में गढ़बंदन सरकार बनाने को लेकर एक बार फिर कवायत तेज हो गई है शिफसेना राष्ट के कॉंग्रेस पार्टी और कॉंग्रेस मिलकर सरकार बनाने की कोशिश कर रही है इसके लिए तीनों दलों के बीच नियुन्तम साजहा कारिकरम को लेकर ड्राफ भी तयार किया जा चुका है तीनों दलों के वरिष्ट नेताओं के बीच इसे लेकर बैठक की गई जिसमें इससे जुड़े मुद्दों पर चर्चा हुई है महराष्ट में सरकार बनाने को लेकर तीनों दलों के नेताओं की बैठक के बाद शिफसेना के वरिष्ट नेता एक नाशिंदे ने कहा कि बैठक के दोरान में उन्दम साजहा कारिकरम पर चर्चा हुई इसके बाद एक ड्राफ तयार कर लिया गया है यह ड्राफ तीनों पार्टियों के हाई कमान को भीजा जाएगा इसलेकर अंतिम निर्ना हाई कमान द्वारा ही तै किया जाएगा एंसीपी और ध्यक्ष शरत पवार ने कहा कि सरकार बनाने की प्रक्रिया शुरू हो चुकी है राज्य में सरकार पूरे पास सल चलेगी एंसीपी नेता नवाव मलिक ने कहा कि राज्य में मुखमंतरी कमलनाथ ने बिर्सा मुंदा को शद्धांशली देते हुए कहा बिर्सा मुंदा संघर्श, त्याग और कुरवानी की मिसाल है अल्प आयू में ही उन्होंने समाच को नई दिशा दी है बिर्सा मुंदा जैनती पर मद्रदेश कॉंग्रिस मुख्याले में आजित कारिकर में मुखमंतरी कमलनाथ और जनसंबर्ग मंतरी पीसी शर्मा शामिल हुए सभी नेताओं ने विर्सा मुंदा को शिधांशली जी और पुष्प अर्पित कर नवन किया इस अफसर पर मुखमंतरी कमलनाथ ने कहा कि विर्सा मुंदा ने छोटी आयू से ही बड़ा काम किया उनके योगदान को बुलाया नहीं जा सकता बिर्सा मुंदा शंगर्ष, त्याग और कुर्बानी की मिसाल थे शंगर्ष, कुर्बानी और त्याग की प्रदेख थे बड़ी कम उमर में उनोंने समाज में और अपने देश की आजादी के दिए उनका योगदाना 25 साल की उमर में वेशात हो यह पहला वगारन है कि इतने छोटे जीवन में कि कैसे में जिन्होंने समाज को एक नई दिशा दी पूर्व मंत्री नरोतम मिश्रा ने कमनास सरकार पट जम का निशाना साधा और कहा कमनास सरकार अपने वचन पत्र में दिये वचन पूरा करने के बजाए प्रवचन दे रही है सरकार ने अपने कोई भी वचन नहीं निभाए हैं दस महीने हो गए सरकार सिर्फ जाच कर रही है पूर्व मंत्री नरोतम मिश्रा ने कमनास सरकार पर हमला करते हुए कहा कि कमनास सरकार ने वचन पूरे नहीं किया है साल भर सिर्फ प्रवचन दिया है वचन पत्र में कहा गया था कि किसान करज माफी की जाएगी लेकिन वादा आज तक पूरा नहीं हुआ एक भी किसान का करज माफ नहीं हुआ नौजवानों को भत्ता देने का वादा किया गया था लेकिन जमीनी हकीकत कुछ और है किसानों को बोनस नहीं दिया, किसानों को बार से हुई तबाही का पैसा नहीं दिया गया नरुतम मिश्रा ने कहा कि वचन में कहा था कि बेटियों को इस कूटी देंगे लेकिन अभी तक नहीं दी गई बच्चों को मिलने वाली योजनाय बंद कर दी गए कुल मिलाकर प्रदेश की इस्तिती बहुत खराब है सरकारी आवास खाली करवाने पर नरुत्त मिश्रा ने कहा कि दस महीने से सिर्फ हर मामले की जाच ही जारी है कॉंग्रेस के लोग सिर्फ जाच की बात करते है जाच की समिती बनी है सरकारी आवास के लिए अच्छी बात है दस महीने से जाच ही तो हो रही है खोदा पहाल निकली चुया लेकिन इस बार तो दस महीने में चुया भी निकली है दस महीने में चोहिया भी ने निकलिये और फिर जाच जाच पर जाच जाच पर जाच मुझे मालूम है कि जाच चे क्या पढ़नाम आने वाले सरकार उनकी है जाच में जो भी आए वो कारवाई होनी चाहिए हम भी से मत समाजिक और राजनेतिक दवाव के बाद MP की कॉंग्रेस सरकार को अंडे का फंडा समझ में आ गया महिला बालविकास मंतरी मर्ती देवी ने अंडे को अनिवार करने से मना कर दिया है लेकिन इस मसले पर सत्तापक्ष और विपक्ष के भी जम कर बाक युदू चला ऐसे में समाजिक और राजनेतिक दवाव के चलते सरकार को अंडे का फंडा समझ आ गया और सरकार को अपने सैसले पर एक बार फिर विचार करना पड़ा अब आगन बाड़ियों में अंडा एक्चिक खाद पडार्थ हो गया है सरकार का कहना है जिन बच्चों की इच्छा होगी वो अंडा खाएंगे और जिनकी इच्छा फल खाने की होगी वो फल खाएंगे अंडे की बात चलने और अंडा देंगे कि अपनी मरजी से खाएगा उसको हम अंडे देंगे जितो वीजेपी वालों की जब हमें इनका विरूत दिखा तो मैं महरास्ट में गई मीटिंग ली बंबाई में भी मैंने मीटिंग ली महरास्ट में तो जहां इनकी मुख्यधारा है अरेशस की तो जब हुआ भी 2016 से अंड है कि जहां रोक लगा रहे हैं तो कि मदपर्देश के बच्चों से इन्हें दुस्मन ही है ऐसे कई तिलंग ना है महाराष्ट है ऐसे 6-7 जिलों में अंडे दे रहे हैं जहां इनकी खुद की सरकार रहे हैं लेकि मदपर्देश में रोकने का इनका क्या मतलब है और जब हम दंगे तो जो बच्चे अगर अंडा खांगे उन्हें अंडा दंगे जवर जैस्ति किसी से नहीं होगे और जो बच्चे नहीं खांगे उन्हें फल रहे जांगे भुपाल गैस पीडितों के सबसे वड़े नेता अब्दुल जब्बार को इलाज के लिए मुंबई ले जाए जाता उससे पहले ही उनका निधन हो गया बिमारी से दो दो हाथ करके अब्दुल जब्बार का आखरी वीजियो पोर्व मुख्यमंद्री दिग्वीजे सिंग के साथ साथ आया जहां दिग्वीजे सिंग उनसे कह रहे हैं तुमसे बहुत काम ले रहा है सब ठीक हो जाएगा इस मामले में यह भी सामने आया कि दूसरों के हाक और स्वास्थिकी लड़ाई लड़ने वाले अब्दुल जब्बार को खुद ठीक से इलाज में ही मिल पाया और उनकी मौथ हो गया गैस पीडितों के लिए संखर्ष का बड़ा ध्याय लिखने वाले अब्दुल जब्बार का गुरुवाराद भोपाल के चिरायू अस्पताल में निधन हो गया जब्बार का निधन हिर्देगती रुपने से हुआ 63 साल के थे ज्यादा डाइबिटीज के चलते पैर की नसे ब्लॉक होने से उन्हें गैंगरीन हो गया था शुरू में उन्हें कमला नहरू अस्पताल में भर्ती कराए गया था इसके बाद खालत बिगडी तोवे पीचमार सी में भर्ती हो गय जहां डॉक्टर ने कहा कि इलाज की परियाब सुबिधाएं नहीं है लिहाजा 11 नवंबर को उन्हें चिराई उस्पताल में भर्ती कराए गया अब्दुल जब्बार की मौत ने कई सवाल खड़े कर दिये हैं जिस व्यक्ति ने गैस पीडितों के हक के लिए उनकी स्वास्त सुबिधाओं के लिए अपना जीवन खपा दिया उसे खुद सही इलाज नहीं मिल पाया अब्दुल जब्बार का आखरी वीडियो सामने आया जिसमें पीड़ा उनके चेहरे पर साफ देखी जा सकती है पूर्व मुख्रमंत्रे दिगविजर सिंग गुरुवार को उनका हाल जानने गए और उन्हें ततकाल मुंबई इलाज के लिए चलने को कहा दिगविजर सिंग ने जब बार से कहा सब ठीक हो जाएगा तुमसे अभी बहुत काम लेना है दिगविजर सिंग ने सरकारी कमला नहरू अस्पताल पर सवाल उठाते हुए कहा तुप पड़ा रहाना कमला नहरू में इतने दिन उससे ये सब हुआ है अरे जोडाएंगे तुचिंता ना कर इसको सब ठीक हो जाएगे तुचिंता नहीं करो जबागे तुचिंता नहीं करो सब ठीक होगा कर तैयारी करो बबी चलना आप से किसी बात की शिकर ना कर ठीक है अगिर बात के शुकर जाएगे तुचिंता नहीं हो सका और गैस पीडिटों के लिए अंतिन सास तक लड़ते रहने वाले अब्दुल जबार इस दुनिया को ही अलविदा कह गए भोपाल में गैस पीडिटों के स्वास्त को लेकर सदेव सजग रहने वाले अब्दुल जबार को ही भोपाल में ठीक इलाज नहीं मिल पाएगा इसकी किसी ने कलपना भी नहीं की थी शुक्रवार को भोपाल के गरम गड़ा कबरिस्तान में अब्दुल जबार को सुपुर देखा किया गया समय ब्रेक का है देके बाद जल्द हाजिर होंगे आप देखते रहिए दखल दिए ब्रेक की बाद आपका स्वागत है सबल गड़ के कॉंग्रेस विधायक का ग्यान उनहीं के गले पड़ गया MLA नशे को बुरा बताते हुए प्रत्वीरात चोहान जैसे राजाओं को शरावी बता दिये कई संगठन और लोग जब विधायक बैजनात कुश्वाह के बयान के विरोथ में खड़े हो गए तो उन्होंने सफाई देते हुए माफी मांग दिये सबलगड के विधायक बैजनात कुश्वाह ने अपना ज्यान बगहारने के चक्कर में अपनी जगहसाई करवाली बैजनात कुश्वाह ने बाल दिवस पर नशे की बुराई बताते हुए प्रत्वीरात चोहान समेत कई बड़े बड़े राजाओं को शराबी बता दिया एक नीजी विध्याले में मंच से भाशन देते हुए कुश्वाह ने कहा दिल्ली का राजा प्रत्वीरात चोहान महोबा का राजा परिमाल वा कन्नोज के राजा जैचंद्र जो भी बड़े बड़े राजा हुए हैं उनके किलोवा महलों में आज चमगादर ओड़ रहे हैं और नाम लेने वाला कोई नहीं बचा है इस दुरान कुश्वाह हाथ से इन राजाओं के शराबीने की ओर इशारा कर रहे थे जिली का राजय क्रचिवा चोहां महोए का राजय किरमा चरॉट कहरे से दुर्चाप ये थे तमाँ सारे बड़े बड़े राजे महाराजे से थे इनका कोई मुखावला नहीं था लेकिन इस चपने आज इनके किलोयों में चंगादरे ब्या रही है मेरे साथ-तंगा ने मंच पर माइक पकड़ कर तो विधायक कुश्वाहा ने अपना ग्यान पेल दिया लेकिन उनको इस बात का एहसास नहीं था कि इस बात की व्यापक और जवर्दस्त प्रतिक्रिया होगी कई संगठन अब विधायक के बयान के विरोध में खड़े हो गए तब उन्होंने सफाई देते हुए कहा कि मैं बच्चों के बीच नशामुक्ती को लेकर कारिक्रम में था मैं उनको संझा रहा था कि जब इतने बड़े-बड़े राजा महराजा दारू के चकर में बरबाद हो गए हैं तो हमारी क्या आउकाद है मेरी ऐसी कोई भावना नहीं थी भावावेश में मैंने कह दिया वो हमारे आदर्श हैं मेरी बात किसी को बुरी लगे तो मैं उनसे सारवजनिक रूप से माफी मांगता हूँ ग्राम पंचयात में महात्मा गांधी महाराश्ट्र ग्रामीड योजना की राशी में भ्रष्टाचार होने का मामला सामने आया है इसमें उच्च अधिकारियों और प्रशाषन की बड़ी लापरवाही सामने आई है प्रशाषन की अंदेखी के कारण सरपंच और सचिवों की मिली भगत के चलते सड़क निर्माण में गुलवत्ता हीन कारे किया गया नाली निर्माण की राशी डकार ली गए और कारे को कागजों पर पूरा बता दिया गया मध्यप्रदेश के वीवा जिले की ग्राम पंच चातों में निर्माण और विकास कार्यों के नाम पर हुए भ्रष्टाचार की पोल परत दरपरत खुलकी जा रही है हाल ही में जिले के त्योथर विकास खंड का मामला सामने आया है जहां ग्राम बड़ा गाउं निवासी रामपाल सिंग ने बताया कि उनके गाउं में सरपंच और सचिक द्वारा अपने उच अधिकारियों को अंधेरे में रखते हुए प्रशाशन द्वारा दी गई राशी में फड़ी नाली निर्मार दिखाया गया है रष्टाचार की पोल तब खुली जब सचिक द्वारा गौव की एक दिवाल पर पीले कलर से रोड बनना और नाली निर्मार का कार्य लिखवाया गया गाउवालों ने सरपंत सचिस से इसकी जानकारी जाननी चाही तो बताने में आनाकानी करने लगे दिवाल में लिखे गए बोड में नाली निर्मार दर्ध था और ग्राउंड रिपोर्ट कुछ और बया कर रही थी एक अधूरा तो दूसरा गाय भी मिला कर्कार क्रिकाष के लीखा गया है कोई सिखाएक ने के लगे तो आगे नाली दाने तो यहां करा एक सप्के जो बोड में लिखा गए लेगे करदे को आ गया है फिश्किन इसके नालि जोनी चाहिए ऐसी कार से रास नहीं लिखे गई है नाडी नब रास नहीं लिखे गई है मध्यप्रदेश सरकार गाउं के विकास के लिए विजिन योजनाओं के माध्यां से करोन रुपे खर्च करती है लेकिन प्रशार्षन के सुस्तरवैये के कारण इस तरहा के धश्टचार देखने को मिलते हैं जिमिदार उच अधिकारियों द्वारा सही तरीके से छेत्रों की मॉनेटरिन लाकिये जाना की नतीज़ा है कि इस तरहा के धश्टचार हो रही है अब देखना ये होगा कि इस तरहां कारे करने वाले कितने सरपंचों और सचिवों के उपर सलेक्टर रोजिला पंचाय सी यो कारवाई करें बंखेडी नया गाउं जंगल छेतर में चर्चित महुआ पेड के पास जाने पर प्रतिबंद लगा दिया गया है प्रशाशन ने पुलिस पर हुए पत्राव और मार्केट की घटना के बाद यहां धारा 144 लगा दी अब शद्धालू इस पेड़ के पास नहीं जा सकेगे फुशंगाबाद के बंखेडी नया गाउं जंगल छेतर में महुआ के पेड़ के पास जाने पर अब प्रतिबंद है अंद्विश्वास के चलते बड़ी संक्या में लोग इस प्रतिबंदित जंगल छेतर में पहुँच रहे थे पुलिस और प्रशासन दोरा रोके जाने पर शद्धालूं और ग्रामीनों दोरा पुलिस पर हमला और पत्राव किया गया जिसमें थाना पर भारी सहित कई पुलिस वाले बुरी तरह जखमी हो गए पिपरी या स्दियम के आदेश के बाद महुआ पेड़ वाले जंगल छेतर में 1244 लागू कर दी गई है गौरतलावे के कोई शरारती तत्मों दोरा ये अफ़ा फैला दी गई थी कि महुआ का पेड़ छूने और दर्शन करने से सबी रोक ठीक हो जाते हैं जिसके बाद बड़ी संख्या में लोग उस जंगल में पहुँचना शुरू हो गए थे प्रशासन के दोरा सब पुला टाइगर रिजर्व जंगल में जाने पर भी पूर्टा प्रतेबंद लगा दिया गया है चैन स्नेचिंग की घटनाओं को अंजाम देने वाले दो यूवकों को रिवा पुलिस ने धर्दो बोचाफ सीसी टीवी फोटेश के अधार पर पुलिस ने दो संदिक्दों से जब कडाई से पूश्टाच की तो इन लुटेरों ने चैन स्नेचिंग की 11 घटनाओं का खु रफ्तार की आए बताया जा रहा है कि पिछले दो महीनों से हो रही चैन स्नेचिंग की घटनाओं पुलिस के लिए सिर्दत बन गई थी यहां आए दिन चैन स्नेचिंग हो रही थी इन घटनाओं से पुलिस प्रशासन पर सवाल या निशान लगना शुरू हो गए थे दिन लूट और चैन स्नेचिंग की वारतातों का खुलासा करते ही बताया कि चैन स्नेचर दूसरे जिलों से चैन स्नेचिंग की घटनाओं को अंजाम देने रिवा आते थे और घटना के बाद गायर हो जाते थे यह दो जो लोग पकड़ाए गए हैं इनका नाम एक नाम है दीप स्नेचिंग करना है और चले जाना है इनसे डीटेल जब पूश्टाच की गई तो कुल मिलाके इनमें 11 चैन स्नेचिंग 12 चैन स्नेचिंग की वारताती होने कबूली है जिसमें से 11 रिवा जिले की है और एक सतना सी रुखी है सीसी टीवी फुटे जो बताए गए हुलिये के आधार पर जब पुलिस ने संदिग्दों से कड़ाई से पूश्टाच की तो चौरों ने चैन स्नेचिंग की 11 घटना करना कबूली आईजी ने लुटेरों को पकलने वाली समझ से टीम को बढ़ाई दी और इनाम सरूप 30,000 रुपे के साथ प्रसेश्टी पत्र दे का समानित किया दो आरक्षक अनुप्तर पाठी और राजेन पांडे को उनकी कारके परती जम्मेदारी, सुजबूज और मेहना से प्रवाविक होकर आईजी ने इनकी पदोनती के लिए पुलिस मुख्याले में पत्र लिखने की बात कही है हमारे तरफ से पूरे टीम को प्रसंसा पत्र दूँगा और ये जो दो आरक्षक है जो मैंने बताया कितनी डिफकल्टी है सुचना को और इंटेंशन को उपर से नीचे आने में जिनने हमारे विजन को हमारे टास्क को अपना टास्क समझा और जुनून के साथ लगे रहे इन दोनों अरक्षक अनुप्तर पार्टी और राजियन पार्ण्डे को करम से पूर्प पदोनती के लिए पुलिस मुख्याले में अनुसंसा भेजूगा मुख्य मंतरी कमलनात के शाशन में पूर्व मंतरी और कॉंग्रेस के दिगज नेता केपी सिंग गाना बजाना कर रहे हैं जिन केपी सिंग को मंतरी मंडल में होना चाहिए था कॉंग्रेस की गुटिय राशिती के चलते उन्हें हाशिये पर ले जाकर छोड़ दिया गया है ऐसे में कॉंग्रेस के इस दिगज नेता का एक वीडियो मायरल हो गया जिसमें वो हार्मोनियम बजाकर शोखियों में घोला जाए फूलों का शवाब उसमें फिर मिलाई जाए थोड़ी सी शराब गाते नजर आ रहे हैं ये हैं मध्रप्रदेश के दिगज कॉंग्रिस नेता पूर्व मंतरी विधायक केपी सिंग केपी सिंग मुख्यमंतरी कमलनात की वज़ा से इन दिनों फुर्सत में हैं मुख्यमंतरी कमलनात में कई दिगज और काबिन नेताओं को अपने मंतरी मंडल में जगा नहीं दी है केपी सिंग भी उनमें से एक है और इस बार कॉंग्रेस की गुटिय राजनेती का शिकार हो गए है गौल्यट चंबल के इस कद्दावर नेता को लेकर उनके समर्थक भी काफी मुखर रहे है फुर्सत के इस दौर में केपी सिंग का एक और पक्ष सामने आ रहा है वो है उनका संगीत प्रेमी होना संगीत प्रेम को लेकर केपी सिंग का एक वीडियो वाइरल हो रहा है जिसमें केपी सिंग हार्मोनियम बजाकर सत्तर के दशक का गीत शोखियों में घुला जाए फूलों का शबाब उस पे फिर मिलाई जाए थोड़ी सी शराब गाते दिख रहे हैं कि हा का शोखियों में घए खीडियों में कर दो बता समय को इ हlaw क्दा औरकारश कर दो मैं को ओुत अफर दय Şimdi बता समय कोई बता समय को बताAnnो लोगने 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 लोगन राजनीती की द्रश्टी से केपी सिंग के लिए ये वक्त कुछ ठीक नहीं है ऐसी विशम परिस्थिती में उन्होंने शांत रहना मुनासिफ समझा और वो लगातार अपने इलाके की जनता के साथ उनके सुख दुख के साथी बने हुए है कॉंग्रिस ने उन्हें भले ही मंतरी बनाना उचित नहीं समझा हो लेकिन उनके इलाके में उनका रुत्वा और चवी किसी मंतरी से कम नहीं है इस वीडियो के सामने आने के बाद कुछ लोगों की टीका टिपणी भी शुरूर हो गई है लोगों का यह भी कहना है कि कमलनाथ ने कुछ बड़े मेताओं को गाना बजाना करने की इस्थिती मिला दिया है इस बुलेटिन में फिल हाल इतना ही आप देखते रहे हैं दखाल न्यूस दखाल आपके हाथ में लोगओ जबिया है आप देख रहे हैं दखल न्यूल